Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे rsmssb द्वारा जारी न्यू नोटिफिकेशन के बारे में और इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में। सो फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर rsmssb की तरफ से आपके यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपका यहाँ पर राजस्थान पशुधन सहायक के लिए आपका पोस्ट रखा गया है, यानी कि लाइव स्टॉक के लिए आपका पोस्ट रखा गया है। तो अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, एप्लीकेबल हैं और आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों, आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर आप क्लिक करके आपका जो एप्लीकेशन है आप उसे फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों चले हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं rsmssb की Official Website है, जहाँ पर आपका जो रिक्रूटमेंट है पशुधन सहायक के लिए आपका वैकेंसी इन्वाइट किया गया है। तो किस तरह से आपको अप्लाई करना होगा, तो पहले हम चलते हैं इसके नोटिफिकेशन की तरफ। सो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की तरफ से आपका वैकेंसी इन्वाइट किया गया है, जिसकी डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आपका जो पोस्ट है वो आपका पशुधन सहायक सीधी भर्ती 2022 के लिए इन्वाइट किया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो भी पोस्ट निकला हुआ है वो आपका यहाँ पर लाइव स्टॉक असिस्टेंट के लिए आपका पोस्ट निकला हुआ है, तो उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। तो इस तरह से जो भी आपका नोटिफिकेशन है आपको यहाँ पर रीड आउट करने के बाद एप्लीकेशन को फिलअप करना होगा। दोस्तों इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है 19 मार्च 2022 से स्टार्ट हो चुके हैं और आपके एप्लीकेशन करने की जो लास्ट डेट है 17 अप्रैल 2022 रखी गई है। तो किस तरह से आपको अप्लाई करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले अपना जो भी एस एस ओ I D है आप उसे लॉगिन करेंगे। जब आप अपने एस एस ओ I D को ओपन कर लेंगे आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है जिसका नाम होता है रिक्रूटमेंट पोर्टल। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो मेरा जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है वो फर्स्ट ऑप्शन पर आ रहा है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। ये ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट वाला सेशन है उसमें आप देख पाएंगे कौन सी वैकेंसी आपकी इन्वाइट की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं direct recruitment of livestock assistant के लिए आपका वैकेंसी निकला हुआ है। तो आपको यहाँ पर मिल जाता है अप्लाई now का ऑप्शन, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इसका जो पोस्ट है वो ओपन हो जाएगा। अब आपका जो पोस्ट है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके यहाँ पर जो भी जानकारी है वो आपको फिलअप करनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है लाइव स्टॉक असिस्टेंट के लिए आपका ओपन हो चुका है, जिसमें आपकी जानकारी आपको प्रोवाइड करनी होगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपका जो भी कैंडिडेट नेम है वो आपको फिलअप करना है। अपना जो नेम है वो मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको फिलअप करना है। उसके बाद जो भी आपका जेंडर है वो जेंडर आपको सिलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है। उसके बाद दोस्तों अपना फादर नेम आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद अपना मदर नेम आपको एंटर करना है और आपका जो भी डी ओ बी है वो डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट करना होगा। इस तरह से आप सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका डी ओ बी है इस तरह से आपको चूज़ करना होगा।
उसके बाद दोस्तों अपना मंथ आपको सेलेक्ट करना है, देन आपका जो भी डे है वो आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका जो भी ओवरऑल परसेंटेज होगा अपने एज का, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। अब आपका जो भी कैटेगरी है वो कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है, एस एस टी जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद दोस्तों आपसे कहा गया कि अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हैं तो आपको येस करना है, अदरवाइज आपका यहाँ पर ये नो हो जाएगा। अगर आप एस एस टी कैंडिडेट हैं तो ये ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर नो हो जाएगा। उसके बाद आपसे कहा गया कि क्या आप दिव्यांगजन श्रेणी से आते हैं, अगर आते हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको ब्लाइंडनेस है या फिर आपको लो विजन है तो आप इसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको यहाँ पर not applicable select करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो रिलीजन है वो रिलीजन आपको सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पर हिंदू है या बुद्ध है, जो भी है आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद अपना मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। आप यहाँ पर मैरिड है या फिर अनमेरिड है, जो भी है आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं तो जो भी आपका स्पाउस नेम है वो आपको देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपसे कहा गया कि अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं तो जो भी आपके यहाँ पर जीवित पति या पत्नी है उसकी संख्या आपको यहाँ पर एंटर करनी होती है। तो इस तरह से आपकी एंट्री करनी होगी। उसके बाद जो भी आपका मोबाइल नंबर है आपको फिलअप करना है। उसके बाद जो भी आपका ईमेल आईडी है या आपके S S O I D से ऑटोमेटिक आपका फेच हो जाता है। उसके बाद आपसे कहा गया कि क्या आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से आते हैं, अगर आते हैं तो आपको यस करना है। उसके बाद आपका जो भी कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है आप उसकी एंट्री करेंगे। तो दोस्तों जो भी आपका एड्रेस है वो आप उसकी एंट्री करेंगे। तो आपको एड्रेस लाइन फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है आप उसकी एंट्री करेंगे। और आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपका स्टेट है। उसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है आप उसे मेंशन करेंगे। इस तरह से आपको सिलेक्ट करना है। और आपका जो भी सिटी आपका विलेज का नेम है वो आपको मेंशन करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी शहर का जो पिन कोड है वो आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है आपको सेम एज पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर और आपका जो ईमेल आईडी है अगर आपका करेक्ट है तो आपको कंफर्म करना होगा, तो उसके लिए आपको येस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो भी डोमिसाइल की डिटेल है वो आपको मेंशन करनी होगी। तो सबसे पहले जो भी आपका नेशनलिटी है वो आपको इंडियन चूज़ करना है। उसके बाद आपका जो भी होम स्टेट है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका होम डिस्ट्रिक्ट आपको चूज़ करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका जो भी होम ब्लॉक है आप उसे चूज़ करेंगे। इस तरह से आपको सेलेक्ट करना है। और आपका जो भी तहसील आपका सिटी है आप उसे चूज़ करेंगे। उसके बाद आपका विलेज का नेम आपको चूज़ करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपका विलेज का नेम है। उसके बाद आपसे कहा गया कि अगर आप किसी भी अदर कंट्री से इंडिया में सेटल हुए हैं तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं येस या नो में। अगर आप येस करते हैं तो दोस्तों जो भी आपका कंट्री है, जिस भी कंट्री से आप आए हो आप उसकी एंट्री करेंगे, अदरवाइज आपको नो पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो स्पेशल कैटेगरी है उसमें आपसे कहा गया कि क्या आप यहाँ पर एक्स सर्विसमैन है, अगर आप है तो आप येस कीजिए, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपसे कहा गया कि क्या आप स्पोर्ट पर्सन हैं, अगर आप हैं तो आप येस कीजिए, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आप एनसीसी कैडेट हैं तो आपको येस करना है, अदरवाइज आपको नो पर क्लिक करना है। अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपका डेट है आपको चूज़ करना होगा। उसके बाद आपसे कहा गया कि क्या आप यहाँ पर प्रिजनर है, अगर आप है तो आप येस कीजिए, अदरवाइज आप नो क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट में एम्प्लॉय हैं तो आप येस कीजिए, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद अगर आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है तो आपको येस करना होगा, अदरवाइज़ आपको नो पर क्लिक करना होगा। तो ये जानकारी आपको प्रोवाइड करना मैंडेटरी है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपका जो भी क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस है आप उसकी एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले जो भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसको आपको I agree करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी सेकेंडरी यानी कि टेंथ का डिटेल है आपको मेंशन करना है। तो सबसे पहले जो भी आपका टेंथ का सब्जेक्ट ग्रुप है आप उसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी टेंथ का बोर्ड का नेम है, यूनिवर्सिटी का नेम है, आप उसकी एंट्री करेंगे और आपका जो भी टेंथ का रोल नंबर है आप उसे मेंशन करेंगे। उसके बाद आपका जो भी रिजल्ट है आप उसे चूज़ कर सकते हैं। आपके टेंथ में सी जी पी मार्क हैं या फिर आपके ग्रेड है या फिर आपके परसेंटेज है, आप इनमें से चूज़ कर सकते हैं। और आपका जो भी टेंथ का पासिंग ईयर है आप उसे चूज़ करेंगे। इस तरह से आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी ग्रेड या आपका परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे और आपका जो भी ट्वेल्थ का डिटेल है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपसे कहा गया कि जो भी आपके ट्वेल्थ में सब्जेक्ट है आप उसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद अपना बोर्ड का नेम आपको मेंशन करना है और आपका जो भी रोल नंबर है आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। उसके बाद अपना रिजल्ट आपको सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं और आपका पासिंग ईयर आपको चूज़ करना है। इस तरह से आपको चूज़ करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद अगर आपने एक साल का या आपने दो साल का डिप्लोमा कर रखा है तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। तो उसका सब्जेक्ट का नेम आपको देना है और आपका जो भी स्कूल या आपका इंस्टीट्यूट का नेम है वो आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद अपना रोल नंबर एंटर करना है और आपका जो भी रिजल्ट है आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है या फिर आप अपेयरिंग में है तो भी आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आना है। अगर आपको किसी भी एग्जाम देने से मना किया गया है तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं, अदरवाइज आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी आइडेंटिफिकेशन जो आपका यहाँ पर एनक्लोजर वाला सेशन है वो ओपन हो जाएगा। अब आपके जो भी फोटो और सिग्नेचर है वो आपको अपलोड करने होंगे। तो जो भी आपका फोटोग्राफ है वो आपको अपलोड करना है। तो आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी लेटेस्ट फोटोग्राफ है आप उसे अपलोड करेंगे। आपको यहाँ पर कहा गया कि जो भी आपका फोटोग्राफ का साइज है पचास के बी से लेकर सौ के बी के अंडर होना चाहिए और आपका जो फाइल का टाइप है जे पी जी और जे पी जी में होना चाहिए। उसके बाद आपका जो सिग्नेचर है वो हिंदी में आपको अपलोड करना है। तो अपना जो सिग्नेचर है बीस से पचास के बी के अंडर आपको अपलोड करना है और साइज आपको यहाँ पर दिया गया है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। इस तरह से अपने फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं। उसके बाद दोस्तों आपके बॉडी मार्क में अगर आपकी बॉडी पर कहीं पर भी कोई निशान है तो आप उसकी एंट्री कर सकते हैं, अदरवाइज आपको नो मार्क की एंट्री करनी होगी। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन प्रीव्यू है वो ओपन हो जाएगा। जो भी आपका एप्लीकेशन है उसमें आपका जो भी स्टेटस है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नोट दिया गया है कि जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है अभी तक आपका यहाँ पर जनरेटेड नहीं हुआ है। ये आपका तभी जनरेट होगा जब आप इसका एप्लीकेशन सबमिट कर दोगे। उसके लिए आपको नीचे जाना है। उसके बाद अपना फीस स्टेटस आप चेकआउट कर सकते हैं। Not submitted अभी तक आपका यहाँ पर दिखा रहा है। जब आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपको यहाँ पर सबमिटेड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद आप इस डिक्लेरेशन को एग्री करेंगे, देन आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इस डिक्लेरेशन को आई कंफर्म करना होगा और आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कितना पेमेंट आपको पे करना है, तो आप उसकी डिटेल देख सकते हैं। देन आपको पे पीस पर क्लिक करना है। उसके बाद अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको ओके पर क्लिक करना है और फिर से आपको ओके पर क्लिक करना है। अब आपका जो भी ब्राउज़र है उसे आपको रिफ्रेश नहीं करना है। अब आपका जो भी पेमेंट मेथड है वो आपको सिलेक्ट करना है। आप नेट बैंकिंग के माध्यम से अपना पेमेंट करना चाहते हैं या फिर आप एग्रीगेटर के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं, आप उसे सेलेक्ट करेंगे। तो इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं आपका जो भी बैंकिंग का चार्जेज होगा आप उसकी डिटेल देख सकते हैं। अब आपको पे नाउ का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप नेट बैंकिंग यूज करना चाहते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी आपका कस्टमर आईडी या फिर आपका यूजर आईडी है आपको फिलअप करना है। उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो भी पेमेंट होगा वो आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है आप उसे प्रिंट करके डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप भी यहाँ पर जो इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने सारी प्रोसेस आपको बता दी है कि किस तरह से आपको इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना है। सो फ्रेंड्स आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।